कश्मीर के मसले पर बातचीत करने के लिए सबसे पहले मैं उनका परचाय करवादू एक एकर करके सवाल पूछेंगे इस मसले पर प्रेम शुकला बीजेपी की लीडर इस वक्त हमारे साथ जुड़ेंगे जुड़ चुके हैं इस वक्त आपका स्वागत है गुर्दीप सिंग कॉंग्रस पार्टी की लीडर आपका भी स्वागत है ललित अंबर जो कि कुछी दिर में मेरे साथ हूंगे कश्मीरी पंडित है कश्मीरी एक्टिविस्ट भी है उन्हें बखूबी मालूम है कि हालात क्या बने उमेश्ट तलाशी जो कि कश्मीरी नेता है बहुत खरीब से कभी खरीब महसूस किया अपने कश्मीरी पंडितों को और वहां के रहने वाले लोगों को मैं नौट एबल तो हेर अवाज आ रही है मैं फिर से जुड़ूंगी लेकिन इस वीच मैं कॉंगर्स पाटी से भी यही सवाल पूछना चाहती हूं गुर्दीप सिंग जी है गुर्दीप जी क्यों इस सच्चाई से हम घबरा रहे हैं क्यों सच्चाई से आंक नहीं मिला घबरा रहे हैं यह सच्च है 32 साल बाद ही सही स्विकार ना होगा हम सब कुस्विकार ना होगा नजरे मिला नहीं होगी इसे आपको मेरी आवाद आ रही है यह बिलकुल मैं सुन पारिहाँ आपको आप बोलिए आपका सवाल क्या है सवाल पूचे दुबारा सवाल ये है कि अगर ये फिल्म बनी है तो इससे घबराहट क्यूँ है मैभूबा मुफती कहती है कि दो समुदायों में दूरी बढ़ रही है खरीब कब थे ये दो समुदाय कश्मीर में खासकर ने ये तो ये तो आपका मानना है कि घबराट है मेरा मानना है कि कोई घबराट नहीं है एक फिल्म बनी है जिसको देखनी है वो देखे कश्मीर की सचाई क्या है वो शायद आपको माल कश्मीर के हाला 2003-04 में ऐसे थे कि हर साल 25 सो लोग मारे जा रहे थे शायद आपको मालूम है कि नहीं है मालूम नहीं उसके बाद 10 साल जो सरकार रही हमारी उसमें करीब आपको 32 साल पहले की सचाई पता है ना हां यहीं बता रहा हूं क्योंकि क्योंकि क्श्मीरी पंडितों को गाटी छोड़नी पड़ी थी इसी वज़े से भारत की जो सेनाएं हैं उन्हों ने उस पूरे पीरेट के इंदर जो काम किया आपको नहीं मालूम होगा दर्शिक नहीं मुझे क्या क्या मालूम है आज पूरे डिबेट में मैं बता दूंगी दर्श्यकों को आपको 1990 का कोई वाक्या नहीं मालूम है अप 2004 ने मेरे को लिखे आए और आप बार बार हर लाइन में कहेंके मुझे कुछ मालूम नहीं है आपने तोक दिया शर्म ना खरिये कि आप को 32 साल पहले क्या हुआ वह नहीं मालूम है आपने मेरी बात पूरी होने दी आप क्यों बार बार इस बात का जिक्र कर आप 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 बात कीजें ना 30 साल पहले 1990 में क्या हुआ और इतना बढ़ता गया कि दो हजार तीन चाहर तक हर साल पच्छिस सो लोग वा मारे जा रहे थे इसलिए उसके बाद उनसे बदला लिया गया 4241 आतकवादी 10 साल UPA के 4241 आतकवादी मारे गए आपको ये मालू है उसके बाद के पीरिड में भी मोधी जी के टाहिए पे 1400 आतकवादी मारे गए वो क्यों मारे गए वो शांती स्थापित करनी थी कि पच्चीस सो लोग जो हर साल मारे जाते थे हो गए शांती स्थापित के 600 लोगों पर आ गए थे दो हज़ार चौर में हुई एक मिनट मैं पूछोंगी मैं तो सबसे पहले भी आपके पास आई हूँ मैं बीजेपी से पूछूँ कि पहले आप अपनी बात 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 आप ने कहा आतंक बात 1990 के अंदर हो मिनिस्टर थे मुफ्ति मौमत सई तो उनके साथ बीजेपी ने सरकार क्यों बनाई थी मुख्य मंत्री उनको क्यों बनाई था गड़बंदन की सरकार क्यों नहीं बताएंगी सजा देनी थी ना बीजेपी से तो मैं सवाल पूछूँग कि आपने वहाँ कश्मीर की जिमदारी आपकी नहीं है हम आपसे ना पूछें हां मैं हां मैं बताता हूं जब जब मनमोहन सिंग जी की सरकार आई थी पत्चीस सो लोग हर साल मारे जाते थे तो जब उनकी सरकार जब गई तो एक नाम सामने आता इंदिनों एक फोटो वाइ किसे बात की यह मैं समझाँगी लेकिन अगरा आप बात को खुमारें आप सवाल पूछेंगे आप जवाब नहीं पे रहें आप जो सवाल मुझे पूछना है वह आप जवाब लेंगे मैं दूसरे लीडर के पास जातूँ में अगर आप तक आवास पहुंच रहे हैं तो मैं और गेस्ट के पास नहीं जाओं मैं गिलानी के मतले पर सवाल पूछोंगी मनमोहन सिंग मुस्कुराते हुए गिलानी के साथ तकर तस्वीर उनकी है और उसी अव्यक्ति से सिर्फ आप लोग बात करते रहें कश्मीर के मामले पे पहले आप मेरे से सवाल पार्टी कि क् आपने क्या पूचा मुझसे वह मैं बाक्या बताओं कि लेकिन अभी सारे गेस्ट के पास जाना मुझे सिर्फ आपको चिलाना है उमेशी और अगर बोलने नहीं देना है तो कुछ फाइदा नहीं नहीं बेटका